नमस्कार, जोहार live लगातार में आपका स्वागत है। मंत्री बन्ना गुप्ता वायरल मामले के बाद जो है आज हम गांधी मैदान में खड़े हैं। यहाँ पे हिंदू मुसलमान एकता मंच के द्वारा यहाँ पे रैली निकाली जा रही है। यहाँ से वो उपायुक्त कार्यालय पहुंचेंगे। इनसे सीधे जुड़ते हैं क्योंकि आप देख सकते हैं कि बैनर में साफ तौर पे लिखा है कि झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता इस्तीफा दो। इनसे सीधे जुड़ते हैं, संजीव आचार्य हमारे साथ हैं। संजीव जी, आखिरकार क्यों बन्ना गुप्ता से इस्तीफा क्यों?
देखिए, जिस तरह से पिछले दिनों वीडियो वायरल होता है, एक आम आदमी का अगर वीडियो वायरल होता, जिला प्रशासन खुद संज्ञान लेते हैं, उन पर एफआईआर करते हैं, उनको सबसे पहले जेल भेजने का काम करता, उसके बाद जांच करता। बन्ना गुप्ता जी झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री हैं, अपने रसूख रखते हैं, उनको नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए। आज मजबूरन घटना की छः दिन बीत जाता है, मजबूरन हम लोगों को हिंदू मुस्लिम बैनर के तले रोड पे उतरना पड़ रहा है। हम लोग उनसे इस्तीफा की मांग कर रहे हैं। बन्ना गुप्ता जी से मेरा निजी कोई दुश्मनी नहीं है, वो हमारे मित्र हैं, बड़े भाई हैं, अच्छी संबंध है। लेकिन jamshedpur की जो जनता का आवाज़ है, jamshedpur का जो घटना घटा है, पूरा झारखंड नहीं देश में ये jamshedpur का नाम, झारखंड का नाम छवि धूमिल हुआ है। आप एक मंत्री है, नैतिक का नाते आप इस्तीफा देते हैं, जनता आपको चुन के लाया है, पुनः जनता आपको चुन के लाएगा। अगर आप निर्दोष है तो आपको कानून का पालन करना चाहिए, क्योंकि आप जिस पद में हैं कहीं ना कहीं आप जो अनुसंधान करता है उसको आप दिग्भ्रमित करिएगा। तो हम लोग आपसे रिक्वेस्ट करने के लिए आए हैं कि आप इस्तीफा दें, अन्यथा हम लोग सड़क से लेकर सदन तक आंदोलन करेंगे। आज हम लोग महामहिम राज्यपाल के नाम एक ज्ञापन दे रहे हैं डीसी महोदय के नाम पर। और दूसरी तरफ पिछले दिनों एक इतनी बड़ी घटना घटती है शास्त्री नगर में, पूरे कुछ हिंदू के समाज के कुछ लोग हैं, कुछ मुस्लिम समाज के लोग हैं। जो लोग हमारे दोषी है उन पे जिला प्रशासन कठोर से कठोर कार्रवाई करे, हम लोग कठोर कार्रवाई का मांग करते हैं। लेकिन जो निर्दोष है, ऐसा नहीं है कि हिंदू समाज में निर्दोष है मुस्लिम में नहीं है। कई मुस्लिम ऐसे भाई है जो वहाँ नमाज पढ़ने गए थे, उनको भी जेल के सलाखों के पीछे भेज दिया गया है। उनका आवाज कौन बुलंद करेगा? अब मुस्लिम वोट से आप जीतते हैं।
लेकिन सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात यह है कि अभी हम गांधी मैदान में खड़े हैं और गांधी मैदान वही जगह है जहां से बन्ना गुप्ता इस इलाके से जीत के बाहर आते हैं। तो आप उनके गढ़ से ही कहीं उनको चुनौती तो नहीं दे रहे?
देखिए, मेरा ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है। मैं बहुत छोटा सा एक साधारण घर का मिडिल क्लास फैमिली का छोटा बच्चा लड़का हूँ, लेकिन मैं भारतवर्ष का, भारत माँ का सिपाही हूँ। जात का मैं बंगाली हूँ, मैं बकरी का बच्चा नहीं हूँ। किसी ना किसी को आवाज़ बुलंद करना चाहिए था। विपक्ष के जो लोग बैठे हुए हैं, इतने बड़े, आप जानते हैं मैं किनकी बात कर रहा हूँ, उनको इस मुद्दा को लेकर सड़क पर उतरना चाहिए था। विपक्ष चुप है, किसी ना किसी को आवाज़ उठाना पड़ेगा। आज माताओं का आशीर्वाद से, बहनों का आशीर्वाद से, भाइयों का आशीर्वाद से हम लोग आज निकले हैं। इसका परिणाम चाहे जैसा हो, हम लोग को न्याय चाहिए।
देखिए, हम लोग के साथ यहाँ पे महिलाएं भी हैं, इनसे सीधे जुड़ते हैं। मैम, आप आखिरकार क्यों, किस लिए आप निकली हैं?
मैं इसलिए निकली हूँ ताकि हिंदू मुस्लिम एकता बनी रहे और आगे कोई ये सब हरकत ना हो।
तो ये जो बैनर में लिखा है इस्तीफा की मांग कर रहे हैं, आखिरकार क्यों?
इसलिए कि वो ऐसा काम किए हैं, इसीलिए चाह रहे हैं हम लोग कि इस्तीफा दें। ऐसा कोई बात नहीं है, कोई निजी दुश्मनी नहीं है हम लोग से।
देखिए, इनका तो साफ तौर पे कहना है कि जिस तरह से बन्ना गुप्ता ने हरकत किया है और जो वायरल वीडियो हुआ है, ये आरोप लगा है। अब जांच इसमें चल रहा है। अब देखने की बात यह होगी कि जिला प्रशासन किस तरह से इसमें जांच करता है, क्योंकि इस्तीफा की मांग तो यहाँ के लोग कर ही रहे हैं। मैं पीयूष मिश्रा, live लगातार, jamshedpur.